व्रत के लिए या तो फिर आप ऐसे ही कुछ नया पसंद करते हो तो ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई करिए। सिर्फ 10 मिनट में बन जाती है, साथ में दो तरह की चटपटी चटनी तो है ही है। और जिसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है बगर, जिसे गुजराती में सामो कहा जाता है, मराठी में मोरैयो है, जिसे सामक चावल भी कहा जाता है। मैं आपको पास से दिखा देती हूँ, ये कुछ इस तरह से दिखते जैसे कि हम जो सूजी या रवा लेते हैं ना, पर उससे थोड़े से ये मोटे दाने होते। इसे मैंने अच्छे से दो तीन बार कपड़े से पोंछ लिया है और उसके बाद मिक्सर में इसका फाइन पाउडर तैयार कर लिया है। एक बर्तन में ये फाइन पाउडर हम ले लेंगे और साथ में यहाँ पर मैंने थोड़ी सी खट्टी वाली दही ली है। आप चाहे तो यहाँ पर छाछ का भी उपयोग कर सकते हो। पाँच मिनट के लिए मिश्रण को साइड में रख देंगे और पाँच मिनट के बाद इसे मैं छोटे वाले मिक्सर के जार में अच्छे से पीस लूँगी ताकि इसकी हमें स्मूथ सी प्योरी मिल जाए। तो पाँच मिनट के बाद जब पीस के ये तैयार हो जाएगा तो उसके बाद हम इसमें पर्याप्त पानी डालेंगे, मतलब कि एक पतला सा हमें बैटर तैयार कर लेना है। तो इसके अंदर हो सके उतना हम पानी थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे और इसे फिर से मैं पाँच से दस मिनट के लिए साइड में रख देती हूँ। तो यहाँ पर ये मिश्रण हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। तो इसके अंदर मैंने थोड़ी सी हरी मिर्च ले ली है। यहाँ पर इसे मैं गोल गोल कट कर रही हूँ, आप चाहे तो इसे रफली कट करके भी डाल सकते हो। और साथ में थोड़े से मैंने करी पत्ता लिया है। अगर आप चाहे तो इसके अंदर कद्दूकस की हुई ककड़ी या फिर लौकी भी ऐड कर सकते हो। स्वाद अनुसार नमक मिला लेंगे और इसे मिक्स करके फिर से दो मिनट के लिए मैं साइड में रख देती हूँ। तब तक यहाँ पर हम इसके लिए एक चटपटी सी चटनी भी तैयार कर लेंगे। मेरे यहाँ तो व्रत में जो जो चीज़ें खाई जाती है वो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, पर आप अपने हिसाब से जो भी व्रत में नहीं खाते हो उसे आप स्किप भी कर सकते हो। एक चटनी के लिए मैंने यहाँ पर 15 से 20 हरी मिर्च और मुट्ठी भर यहाँ पर कच्चे आम के टुकड़े और स्वाद अनुसार नमक लिया है। इसे अच्छे से पीस लेंगे बिना पानी डाले। तो यहाँ पर ये हमारी एक चटनी तो तैयार है। और एक चटनी के लिए कच्चे आम के टुकड़े, साथ में हरी मिर्च और साथ में थोड़ा सा शिमला मिर्च का टुकड़ा और साथ ही साथ थोड़े से यहाँ पर मूंगफली के दाने और ढेर सारा हरा धनिया, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी यहाँ पर हम चीनी भी मिला देंगे। ये चटनी का कलर जो है एकदम हरा रहे उसके लिए एक टुकड़ा बर्फ़ का और दो चम्मच दही लीजिए। दही मैंने यहाँ पर खट्टी वाली बिल्कुल नहीं ली है और इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पर ये व्रत वाली चटनी भी तैयार है। एक बाजू हम डोसे का तवा गरम करने के लिए रख देंगे। जैसे हम नॉर्मल डोसा बनाते उसी तरह से डोसे के तवे के ऊपर थोड़ी सी बूंदे पानी की डाल देंगे और उसे पोंछ लेंगे। गैस का टेम्परेचर हम यहाँ पर स्लो कर देंगे और ये बैटर एकदम पतला रखा है तो हम चम्मच को जो है डोसे के तवे के ऊपर टच नहीं करेंगे, सिर्फ ऊपर से ही पोर करते जाएंगे। यहाँ पर ये जो है नीर डोसा की तरह हम इसे फैलाते जाएंगे। तो आप वीडियो में देख सकते हो कि हमें इसको हाथों से भी फैलाने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा हम इसे धीमी आंच पर पकने के लिए रख देंगे और उसके बाद इसके ऊपर थोड़ा सा हम घी ऐड कर देंगे। अगर आप चाहे तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। जिस तरह से हम पहला डोसा जब पलटते हैं ना तो थोड़ा सा समय लगता है, तो उसी तरह से इस डोसे के लिए भी थोड़ा सा समय लगेगा पहला डोसा निकालने के लिए, फिर ये आराम से निकलते जाएंगे।
एक साइड एकदम प्यारा गोल्डन कलर आ चुका है और दोनों साइड से अच्छे से पक चुका है, पर ये दोनों साइड पकाने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से हम दूसरा डोसा भी तैयार कर लेंगे। आपके हिसाब से ये रेसिपी का क्या नाम रखना चाहिए, आप मुझे कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। वैसे तो मैंने इसका नाम डोसा रखा है, पर क्या सही रखा है इसका नाम डोसा? और वो भी एकदम फटाफट बन जाने वाला। तो बिना व्रत के भी अगर आप इसे बनाकर खाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। बच्चों को टिफिन बॉक्स में भी दे सकते हैं। जो डाइट करते हैं या जिन्हें डायबिटिक है वो भी ये डोसा आराम से खा सकते हैं। बिना तामझाम, बिना कोई मेहनत के इतनी फटाफट बन जाने वाली ये रेसिपी ठंडी हो जाने के बाद भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और ख़ास बात तो ये है कि आप इसके साथ चटनी भी नहीं परोसेंगे तो सिर्फ दही के साथ भी खा सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर हमने ढेर सारा करी पत्ता और हरी मिर्च जो मिला दी है तो उसी से ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने चार फोल्ड करके इसे एक प्लेट में रख दिया है और जैसे ये थोड़े ठंडे हो गए उसके बाद मैंने इसे चेक किया तो आराम से ओपन हो रहे, मतलब कि चिपक नहीं गए, एकदम जैसे हम नॉर्मली जो रोटी या फिर चपाती खाते हैं ना उस तरह से ये ओपन भी हो रहे। तो इससे बेस्ट रिजल्ट और क्या चाहिए। बिना तामझाम वाला है, बिना मेहनत वाली है और ख़ास करके हर कोई इसे पसंद करेगा। ऐसी रेसिपी है तो इसे ट्राई करना तो बनता है। चटपटी चटनी और ये मिल जाए तो बस भाई बल्ले बल्ले। तो आपका क्या कहना है ये रेसिपी के बारे में ज़रूर।